दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कर्व ट्रेसिंग का सेकंड लेक्चर है, फर्स्ट लेक्चर मैंने ऑलरेडी बना दिया है। और इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको बीटा गामा फंक्शन में पूरे के पूरे लेक्चर्स बना दिए हैं, डबल इंटीग्रेशन के पूरे के पूरे लेक्चर्स बना दिए हैं। साथ में मैंने जी किस किसी यूनिवर्सिटी को रिडक्शन फॉर्मूले हैं वो भी पूरे लेक्चर्स अपलोड हो चुके हैं। डी यू आई एस के ऊपर मैं एक और लेक्चर बनाऊंगा, पर एक लेक्चर आ चुका है। एंड एरर फंक्शन, पुणे वाले को एरर फंक्शन है तो उनका भी हमने कंप्लीट कर दिया है। तो ऐसे हमने सब कुछ कंप्लीट कर दिया और सेकंड यूनिट का हमने कर्व ट्रेसिंग का फर्स्ट लेक्चर भी कंप्लीट कर दिया, कार्टेशियन कर्व किस तरह से हम ड्रॉ करते हैं। हो सकता है कि मैं उसके ऊपर एक और लेक्चर अपलोड करूं और भी टाइप्स के आपसे क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊं, वो सब डिपेंड करता है आपके कमेंट के ऊपर, आपके आप किस तरह से मेहनत कर रहे हो, आप किस तरह से वीडियो को, पहले वाले वीडियो को अच्छे से देख रहे हो, तो उसके ऊपर वो डिपेंड कर रहा है। पर आज मैं कर्व ट्रेसिंग का नेक्स्ट टाइप लेकर आया हूँ, पोलार कर्व को हम किस तरह से ड्रॉ करते हैं। दोस्तों ये लेक्चर भी सबसे पावरफुल लेक्चर होने वाला है। इसके अंदर मैं बहुत ही ईजी तरीके से आपको पूरा का पूरा आपके दिमाग में मैं बिठा देने वाला हूँ। और अगर आपने इस टाइप के एग्जाम्पल का प्रैक्टिस किया तो जरूर आप एग्जाम में बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर करने वाले हो। और साथ में हो सकता है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में मैं क्रैश कोर्स लेकर आऊं जो आपके एंडसेम से रिलेटेड हो। मोस्टली मेरा प्लानिंग है एस पी पी यू से रिलेटेड और मुंबई यूनिवर्सिटी से रिलेटेड, बट देखता हूं कि कितना जल्दी अगर मैं सिलेबस कंप्लीट करा दूं फिर मैं आऊँगा, जहां मैं वन टू वन आपको गाइड करूंगा कि किस तरह से आपको कौन से क्वेश्चन पे फोकस करना चाहिए। उसके अंदर मैं कुछ ऐसा ही प्लानिंग करूंगा कि मैं पर्सनली आपसे बात भी कर सकूं। चलो देखते हैं, वो जल्दी हम सिलेबस पहले कवर करें फिर उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे। अब देखो यहाँ पे पोलार कर्व में मैं ज़्यादा आपको टेंशन में नहीं डालना चाहता, जो बेसिक चीज़ है बस उतना ही बताना चाहता हूँ। दोस्तों अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे याद है? हम अभी तक हम देखते थे कि भाई ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, बट अभी हम क्या करेंगे दोस्तों, ये वाली जो लाइन है उसे हम इनिशियल लाइन कंसिडर करेंगे। क्या कंसिडर करेंगे? इनिशियल, इनिशियल लाइन। ये वर्ड्स बस याद कर लो, जितनी चीजें मैं बोलूंगा बस उतना याद कर लो। आपको याद हो गया ये इनिशियल लाइन? यस सर, हो गया। अब दोस्तों इसके बाद इनिशियल लाइन के बाद आपको यहां पे देखो, यहां पे दिखाई दे रहा है, हम यहां पे अगर समझो हमने यहां पे कोई लाइन ऐसे ड्रॉ की और हम यहाँ पे ओरिजिन लेते थे, इस टाइम पे यहाँ पे जो है इसे हम क्या बोलेंगे दोस्तों, पोल। फिक्स पॉइंट जो है यहाँ पे हम इसे क्या बोलेंगे, पोल बोलेंगे। कभी कभी फिक्स पॉइंट भी बोलते हैं। तो इसे हम क्या बोलेंगे, पोल। और चलो मैं यहाँ पे लिख भी दे रहा हूँ फिक्स पॉइंट, पर पोल बोलो। और दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक एंगल ट्रेस हुआ है, जो हम यहाँ पे एंगल बनाते थे। फॉर एग्जांपल ये 45 डिग्री का मैंने एंगल ले लिया, तो ये जो लाइन जा रही है ना दोस्तों, इसे हम रेडियस वेक्टर बोलते हैं। क्या बोलते हैं दोस्तों? Radius vector. अभी आपको कुछ नहीं समझेगा, डायग्राम जब मैं ड्रॉ कराऊंगा सब चीजें समझ में आएगी। और इस रेडियस वेक्टर को हम आर से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? आओ, आर से। और दोस्तों ये सपोज मेरा कर्व है, कर्व से जो लाइन मैं परपेंडिकुलर ड्रॉ करता हूँ, देखो यहाँ पे परपेंडिकुलर लाइन मैं ड्रॉ कर रहा हूँ और रेडियस वेक्टर है, इसके बीच का जो एंगल होता है उसको दोस्तों मैं फाई बोलता हूँ। तो यहाँ पे टेन फाई से रिलेटेड, क्योंकि ये अपने को ड्रॉ करना होगा कर्व के लास्ट में, तो यहाँ पे tan phi which is equal to r multiply by d theta by d r, याद रखना ये फॉर्मूला याद कर लो, tan phi which is equal to r d theta by d r. बहुत सारे लोग इसे r upon d r by d theta भी लिखते हैं, पर आप ऐसे याद रखोगे तो भी चलेगा। और दोस्तों यहाँ पे पोलर फॉर्म में, जैसे हम कार्टेशियन फॉर्म में एक्स कॉमा वाई देखते हैं, वैसे पोलर फॉर्म में हमारा क्या होता है दोस्तों, आर कॉमा थीटा होता है। तो देखो यहाँ पे हमारा पॉइंट आर कॉमा थीटा के फॉर्म में दिया है। बस इसके अंदर इनिशियल लाइन याद रखो, रेडियस वेक्टर याद रखो, पोल याद रखो, बाकी कुछ मत याद रखो। अब देखो दोस्तों यहाँ पे वन बाय वन यहाँ पे कुछ चीजें मैं लेकर आया हूं। आर जो दिया है आपको, आर का वैल्यू कभी-कभी प्लस भी हो सकता है, कभी-कभी माइनस भी हो सकता है। मैं इतने अच्छे तरीके से इस लेक्चर को डिजाइन किया हूं कि जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और बहुत मजेदार तरीके से आप चीजों को कवर कर सकते हो। देन यहाँ पे अगर आप देखोगे दोस्तों, फॉर एग्जांपल आर का वैल्यू यहाँ पे प्लस ए है, यहाँ पे आर का वैल्यू क्या है, माइनस ए है। अब इसको हम प्लॉट कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं आपको सिखा दे रहा हूँ, जब मैं डायग्राम में प्लॉट करूंगा तो आपको आना चाहिए। अब देखो यहाँ पे सपोज ये एंगल मैंने पाई बाय फोर पे लिया, मेरा रेडियस वेक्टर पाई बाय फोर पे है, और अगर समझो मुझे ए प्लॉट करना है, समझो ये यहाँ पे मुझे ये पाई बाय फोर पे मेरा आर का वैल्यू क्या है, ए है, तो ए जो रहेगा दोस्तों, ये जो आपका लाइन है ये दिखाई दे रहा है आपका इनिशियल जो लाइन है उसके ऊपर प्लस होता है, उसके नीचे क्या होता है, माइनस होता है। तो ये आर जो है प्लस में है, तो मतलब हमें इसके ऊपर ए, समझो ए का वैल्यू यहाँ तक है, तो यहाँ पे ए वाला मैंने पॉइंट इसके ऊपर प्लॉट कर दिया। वही अगर हम सोचे कि ये देखो ये थीटा इक्वल टू क्या है, pi by two, pi by three है, तो यहाँ पे आर का वैल्यू क्या है, माइनस है। तो अगर सपोज मैं यहाँ से ऊपर प्लॉट करने जाऊंगा तो रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि मैंने क्या बोला है, जब आर का वैल्यू प्लस होगा तो ऊपर जाएंगे, जब आर का वैल्यू माइनस होगा तो नीचे। तो ये वाले लाइन पे आर का वैल्यू यहाँ से हमें यहाँ पे माइनस ए प्लॉट करना, नीचे आ जाएगा। तो आपको ये प्लस ए और माइनस ए वाला कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। प्लस ए मतलब हम ऊपर साइड पे प्लॉट करेंगे, माइनस ए मतलब नीचे वाले। जब मैं प्लॉटिंग कराऊंगा, जब मैं कर्व बनाऊंगा तो ये वाला कॉन्सेप्ट यूज होगा यहाँ पे। इसलिए स्टार्टिंग के लेक्चर का कुछ पार्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जिससे आप डायग्राम जब मैं बनाऊंगा तो आप खुद से चुटकी में सब चीजें ड्रॉ करोगे। अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप आगे देखोगे तो मैंने इतना अच्छे से ये चीजों को डिजाइन कर दिया कि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। देखो सबसे पहले इसके अंदर आपको रूल्स क्या देखना है, सिमेट्री। सिमेट्री में आपको तीन कंडीशन है, जैसे हमने उसमें भी सिमेट्री देखा था, तो इसके अंदर सिमेट्री में आपके तीन कंडीशन है। पहले जो भी आपका इक्वेशन दिया होगा वहां पे आप थीटा को रिप्लेस करोगे माइनस थीटा से। अभी कैसे करोगे वो मैं बताऊंगा, बस अभी आप याद कर लो, थोड़ी देर के बाद सम स्टार्ट करूंगा तो आएगा। पहले आपको सिमेट्री में यहाँ पे तीन कंडीशन चेक करना है। कंडीशन नंबर वन, जैसे वहां पे हम याद कर, याद है कि वहां पे हम चेक करते थे कार्टेशियन में, अगर y के ऊपर जो y और x है कौन इवन है, इवन जो रहेगा तो उसके अपोजिट से, जैसे अगर y इवन है तो हम आ, जो हमारा सिमेट्री अबाउट x एक्सिस आता था, वही x अगर इवन है तो सिमेट्रिक अबाउट y एक्सिस आता था। अगर दोनों इवन है तो हम दोनों एक्सिस सिमेट्री बनाते थे। तो वैसे ही दोस्तों यहाँ पे सिमेट्री के लिए पोलर फॉर्म में अलग कंडीशन है। एक बार आपको थीटा, पहला कंडीशन नंबर वन, तीनों कंडीशन आपको चेक करना है। पहला कंडीशन आप क्या चेक करोगे, थीटा को माइनस थीटा से रिप्लेस करोगे। अगर रिप्लेस करने के बाद then no change in equation, मतलब इक्वेशन में कोई चेंजेस नहीं आ रहा है, तो मतलब हमारा जो लाइन है दोस्तों वो हमारा जो कर्व है वो इनिशियल लाइन से क्या है दोस्तों, सिमेट्री है। इनिशियल लाइन मतलब ये वाली लाइन दिखाई दे रही है, ये देखो थोड़ी देर पहले बताया था ना, ये देखो इनिशियल लाइन, तो मतलब हमारा जो कर्व है दोस्तों, ये जो इनिशियल लाइन है ना, यहाँ से दोस्तों सिमेट्री। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे ऐसा कर्व बन रहा है तो आप इसको ऐसे बना दो, नीचे सिमेट्री कर दो, क्योंकि इनिशियल लाइन से क्या हो जा रही है, कर्व हमारा सिमेट्री हो जा रहा है। कब? जब मैं theta equal to minus theta put करूंगा और कोई चेंजेस नहीं आ रहा है। फॉर एग्जाम्पल सर क्या आप दिखा सकते हो, दिखा रहा हूं, ये देखो यहाँ पे अगर समझो मैंने पहला वाला इक्वेशन लिया, सपोज देखो यहाँ पे मैं इक्वेशन ले रहा हूं r equal to a cos two theta, और अगर समझो मैंने यहाँ पे r equal to a cos two और थीटा की जगह पे माइनस थीटा पुट कर दिया, देखो ना बोला कि theta is replace by minus theta, then I equal to a, और आपको पता है कॉस का प्रॉपर्टी पता है, cos of minus theta cos of plus theta हो जाता है, तो फाइनली ये इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, कॉस टू थीटा ही हो जाएगा। अब ये लास्ट में देखो मैंने थीटा की जगह पे माइनस थीटा पुट किया, फिर भी मुझे क्या हुआ, सेम इक्वेशन मिला, मतलब there is no change in equation, मतलब हमारा ये वाला जो कर्व बनेगा वो इनिशियल लाइन से क्या है दोस्तों, इनिशियल लाइन से क्या है दोस्तों, वो सिमेट्री है। तो यहाँ पे बहुत अच्छे से समझ में आ गया आपको, और ये तीन एग्जाम्पल है आप याद रखना, और मोस्टली जिस एक जो एग्जाम्पल मैं प्रैक्टिस कराऊंगा वो अगर आपने कर लिया उसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आपको दिखाई देंगे। तो ये तीनों जो है आप चेक करना है तो आप चेक कर सकते हो। तो ये तीनों टाइप के जो क्वेश्चन है दोस्तों, ये तीनों इक्वेशन हमेशा इनिशियल लाइन से आपको क्या दिखेंगे, सिमेट्री दिखेंगे। द कंडीशन नंबर सेकंड, जैसे ये कंडीशन फुलफिल हो गया तो आप कंडीशन नंबर सेकंड पे आओगे। अगर इक्वेशन में आपका आर का जो पावर है वो इवन है तो आपका जो कर्व है दोस्तों पोल से सिमेट्री होगा। पोल मतलब आपको पता है, देखो यहाँ पोल है, ये देखो ये पोल है, मतलब ये यहाँ पे समझो यहाँ पे कोई है तो ऐसा हो जाएगा, मतलब ये पोल से क्या हो गया दोस्तों, सिमेट्री हो गया। तो यहाँ पे जैसे ये वाला जो इक्वेशन देखो इसमें आर का वैल्यू क्या है दोस्तों, आर का जो पावर है वो इवन है, तो मतलब इसका जब भी कर्व बनेगा तो पोल से वो क्या आएगा दोस्तों, पोल से वो इवन आ सकता है। अब देन इसके बाद कंडीशन नंबर थर्ड कि अगर मैं आर को माइनस आर कर दूं और थीटा को भी रिप्लेस बाय माइनस थीटा कर दूं और फिर भी अगर इक्वेशन में कोई चेंजेस नहीं होता है तो हमारा जो कर्व है दोस्तों, ये वाली जो लाइन है theta equal to pi by two, theta equal to pi by two, मतलब theta equal to pi by two वाली लाइन यहाँ पे आएगी, theta equal to pi by two. तो इस वाले लाइन से हमारा जो कर्व है दोस्तों वो क्या होगा दोस्तों, सिमेट्री होगा। तो यहाँ पे इसका एग्जाम्पल भी मैंने ले लिया, r equal to a sine theta. अगर मैं देखो यहाँ पे दोनों जगह पे अगर मैं वैल्यू पुटअप कर रहा हूँ, देखो आर की जगह पे माइनस आर रख रहा हूँ, a sine थ्री है, थीटा की जगह पे माइनस थीटा। और आपको पता है कि साइन के अंदर जब भी माइनस वाला पार्ट है तो आगे आ जाता है और यहाँ पे थ्री थीटा, तो ये माइनस माइनस कैंसिल, तो r equal to sine sine three theta और आगे ए है। तो there is no change in equation, मतलब ये वाले जो जो ये कर्व बनेगा वो हमारा कहाँ से सिमेट्री होगा दोस्तों, ये वाला कर्व हमारा theta equal to pi by two से क्या होगा दोस्तों, सिमेट्री होगा। तो इस तरह से आप सभी चीज़ों को अपने दिमाग में बिठा सकते हो। Symmetry number one, theta is replace by minus theta. अगर इक्वेशन में कोई चेंजेस नहीं हो रहा है तो हम इनिशियल लाइन से हमारा जो कर्व है वो सिमेट्री होगा। देन इसके बाद दोस्तों बहुत आराम से बता रहा हूँ, आर अगर इवन है तो पोल से होगा। देखो अगर आप देखने जाओगे ना तो ये जो लेसन है ना दोस्तों, मालूम नहीं क्यों लोगों ने इतना डिफिकल्ट बना दिया है। लोग बोलते हैं कि बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड है। आप मेरा फर्स्ट लेक्चर देख लो, आपको बहुत ईजी लगेगा। ये लेक्चर देख लो, पूरा का पूरा एंड तक पहुंचोगे, बोलोगे सर बहुत ईजी है। और जैसे ही आपने कार्टेशियन एंड पोलर फॉर्म कर दिया तो इस यूनिट का मतलब यूनिट नंबर फोर का, बहुत सारे लोग को यूनिट नंबर फोर है, किसी किसी को यूनिट नंबर थर्ड में रहता है, तो यूनिट नंबर फोर का आपका लगभग सेवेंटी परसेंट पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। अब इसके बाद बस क्या आएगा दोस्तों, रेक्टिफिकेशन। तो इसलिए आप चीजों को किस तरह से पढ़ रहे हो वो उसके ऊपर डिपेंड करता है, ये नहीं है कि ये बहुत हार्ड है। बस ये अभी जितना भी मैं पॉइंट यहाँ लिख रहा हूँ, वीडियो को रोक के सब याद कर लो, लिखो लिखो तो साथ में और सब याद कर लो। इस तरह से मैं क्यों लिखता हूँ कि आपको एक नोट्स मिल जाता है, आप सभी चीज़ों को अच्छे से करते जाते हो, कवर करते जाते हो। तो दोस्तों थीटा यहाँ पे अगर माइनस थीटा से करेंगे, अगर इक्वेशन में कोई चेंजेस नहीं आ रहा तो इनिशियल लाइन से है। पावर ऑफ आई अगर हमारा इवन है तो पोल से है। और अगर आर को अगर माइनस are से रिप्लेस कर रहे हैं और थीटा को माइनस थीटा से कर रहे हैं, फिर भी अगर कोई चेंजेस नहीं आ रहा है तो पाई बाय टू से हमारा जो कर्व है वो क्या है, सिमेट्री है। अब दोस्तों ये होने के बाद सेकेंड स्टेप आपको टेंजेंट चेक करना है। टेंजेंट चेक करने के लिए जो भी आपका इक्वेशन है वहां पे आर इक्वल टू आप जीरो पुट कर दो। फॉर एग्जाम्पल मेरा वाला equation r equal to a cos two theta वाला इक्वेशन है, मैं यहाँ पे जीरो पुट कर दे रहा हूँ, तो यहाँ पे कॉस टू थीटा, अब यहाँ पे ए नीचे आएगा तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा कॉस टू थीटा। देन दोस्तों कॉस यहाँ पे आएगा तो यहाँ पे क्या आएगा cos inverse of zero equal to two theta. और cos zero, cos inverse of cos के टेबल में जाओ, जीरो किसका वैल्यू होता है दोस्तों, आपको पता है कॉस पाई बाय टू का वैल्यू होता है। तो यहाँ पे दोस्तों पाई बाय टू आएगा और यहाँ पे दोस्तों टू थीटा, टू यहाँ पे आएगा तो finally theta which is equal to pi by four. तो यहाँ पे आपको एक आइडिया आ गया कि हमारा जो टेंजेंट है, जब मैं डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो पाई बाय फोर की जगह से क्या है वो टेंजेंट है, आप पता चल जाएगा जब मैं डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो आपको समझेगा। तो इस तरह से बस याद रखो कि टेंजेंट के बारे में अगर पता करना है तो r equal to zero put करना है। आर इक्वल टू क्या पुट करना है दोस्तों, जीरो। देन इसके बाद दोस्तों आपको टेबल बनाना है। टेबल में आप मोस्टली वैल्यूज कैसे लोगे, आप जैसे जीरो ले लोगे, जीरो के बाद आप थर्टी ले लोगे, थर्टी के बाद आप सिक्सटी ले लो, कहीं कहीं पे अगर फोर्टी फाइव एंगल बीच में आ रहा है तो फोर्टी फाइव भी ले लो। तो अप टू वन एटी तक कहीं कहीं पे जाएंगे हम। मोस्टली कहीं कहीं पे हो सकता है कि हम नाइन्टी तक ही अपने टेबल को रखें, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसा रख रहे हो। और जस्ट सभी के वैल्यू आपके पास कैल्सी है, आप वहाँ से निकाल सकते हो। एंड then इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसके बाद आपको यहाँ पे using tan phi which is equal to R d theta by d r. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस कंडीशन का दोस्तों यूज करना है, tan phi which is equal to R d theta d r. जो हमारा रेडियस वेक्टर को टेंजेंट कहाँ फ्रेम, फ्रेम होगा, देखो यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना, ये रेडियस वेक्टर और यहाँ पे देखो टेंजेंट परपेंडिकुलर है, तो ये कहाँ पे आएगा, वो इस फाई से हमें मिलेगा। तो यहाँ से हमें फाई का वैल्यू फाइंड आउट करके हम कर्व में ये वाला ही पार्ट ड्रॉ कर सकते हैं। देखो ये वाला पार्ट दिख रहा है ना, हम ये भी ड्रॉ कर सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा स्टेप है, पहले आपको ये चेक करना है, फिर ये चेक करना है, फिर टेबल बनाना है, फिर ये करना है, और इसी के साथ आपको डायग्राम भी ड्रॉ करना है। आप अच्छे से बैठ जाओ दोस्त। अब यहाँ पे हम फर्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। देखो फर्स्ट क्वेश्चन, सबसे पहले r equal to A cos theta है। मुझे अगर मेरा टेबल याद है तो मुझे पता है कि ये कहाँ से सिमेट्री होगा, इनिशियल लाइन से। देखो ना, r equal to A cos theta. पर अगर मैं डायग्राम ड्रॉ करूँ तो देखता हूँ कि किस तरह से डायग्राम हम ड्रॉ करते हैं। और सबसे पहले ये देखो यहाँ पे इवन नंबर है ना कॉस के साथ, तो इसका अगर आप टू से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना होगा दोस्तों, फोर होगा। तो आपको फाइनली यहाँ पे पता चल जाएगा कि यहाँ पे टोटल फोर लूप आने वाले हैं लास्ट के कर्व में। पर देखते हैं किस तरह से कर्व ड्रॉ होगा। अब दोस्तों सबसे पहला स्टेप हम क्या यहाँ पे फॉर्म करेंगे, सिमेट्री। अब सिमेट्री अगर मुझे चेक करना है तो ये मेरा इक्वेशन है। पहला स्टेप मैं क्या करूँगा, theta is replace by minus of theta. अब देखो r equal to A cos two, यहाँ थीटा को रिप्लेस किया माइनस टू थीटा में, तो ए कॉस, ये देखो ये माइनस का क्या हो जाएगा दोस्तों प्लस, क्योंकि आपको पता होगा ये formula cos of minus theta which is equal to cos theta, ये हमने छोटी क्लास टेंथ से हम पढ़ते आ रहे हैं। तो ये वाले फॉर्मूले के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे इसे प्लस कर दिया। और बताओ कि there is no change in equation, no change in equation and therefore, therefore curve is symmetry about, कहाँ से सिमेट्री होगा बताओ, there is, uh, therefore the curve is symmetry about कहाँ से होगा दोस्तों, इनिशियल लाइन। देखो आप बीच में अगर कुछ भी लिख रहे हो ना तो भी चलेगा, पर ये वाला पार्ट अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है ना तो देखो इसको अंडरलाइन कर दो, तो एग्जामिनर तुरंत आपको यहाँ पे मार्क्स देगा। इनिशियल लाइन आपने एक लिख दिया, अब आपको पता चल गया कि आपका ये कर्व इनिशियल लाइन से है। अब दोस्तों इसके बाद सिमेट्री के बाद अब आप नेक्स्ट स्टेप में जाने की भी जरूरत नहीं है। आप पोल वाला भी चेक करो तो यहाँ पे इवन नंबर नहीं है। थर्ड वाला भी अगर आप चेक करोगे तो यहाँ माइनस आर आ जाएगा, यहाँ प्लस आर है तो वो भी एग्जिट नहीं होगा, तो बस ये वाला है। एंड दोस्तों इसके बाद हम क्या करेंगे, टेंजेंट चेक करेंगे। टेंजेंट कैसे चेक करते हैं दोस्तों, टेंजेंट, अब टेंजेंट चेक करने के लिए दोस्तों क्या करना होगा आपको, यहाँ पे सबसे पहले जो भी आपका पॉइंट है, आ, R equal to equation है a cos of two theta है। आर का वैल्यू अगर सपोज मैंने यहाँ पे जीरो पुट किया, a cos two theta, then यहाँ पे ये देखो ये जीरो हो जाएगा, ए डिवाइड होगा तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों cos of two theta, then cos यहाँ पे आएगा cos inverse of zero which is equal to two theta. Cos inverse of zero कितना है दोस्तों पाई बाय टू और इक्वल टू क्या है दोस्तों two theta, then theta equal to क्या आएगा पाई बाय फोर। और जब भी आप ये बनाओगे टेंजेंट तो प्लस में भी ले लेना माइनस में भी ले लेना। अब यहाँ पे ये होने के बाद अब टेंजेंट वाला पार्ट आपका हो गया, आपको पता चल गया कि ये theta equal to pi by four पे हमारा टेंजेंट है, तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट समझ में आ गया। अब इसके बाद थर्ड हम क्या ड्रॉ करेंगे दोस्तों, इसके तुरंत बाद हमें क्या ड्रॉ करना है टेबल। अब टेबल के लिए थोड़ा सा मुझे जगह चाहिए, बिना जगह के टेबल ड्रॉ नहीं होगा। अब देखो मैं यहाँ पे टेबल ड्रॉ कर रहा हूँ। अब टेबल में देखो यहाँ पे मैंने थर्टी ले लिया, सॉरी पहले ज़ीरो ले लो, ज़ीरो, फिर मैंने थर्टी ले लिया, ये आप रेडियन फॉर्म में भी लिख सकते हो। फिर मैंने फोर्टी फाइव लिया क्योंकि फोर्टी फाइव भी है, नहीं तो फोर्टी फाइव नहीं डायरेक्ट सिक्सटी लेता, सिक्सटी भी ले लिया, सिक्सटी के बाद दोस्तों नाइन्टी ले लिया, नाइन्टी के बाद आप वन ट्वेंटी ले लो, वन ट्वेंटी के बाद मैंने वन थर्टी फाइव ले लिया, और फाइनली दोस्तों उसके बाद मैंने वन फिफ्टी ले लो, और देन उसके बाद दोस्तों मैंने वन एटी ले लिया। जिससे अगर आप चाहिए तो इसमें से एक आध वैल्यू गायब भी कर सकते हो, बट आप इससे अगर आपका ग्राफ जो है एकदम परफेक्ट आएगा अगर आपने इतने वैल्यूज सिस्टमेटिक तरीके से लिए तो। और एटलीस्ट इस वाले इक्वेशन में जहाँ पे फोर लूप आने वाला है तो इतना तो आपको लेना ही पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे सभी वैल्यूज के लिए टेबल बना दूँ, देखो आपने ये टेबल भी बनाया ना, अब लास्ट में अगर आपका डायग्राम रॉन्ग हो गया तो, तो भी काम हो जाएगा। और देखो ये वाले क्वेश्चन को तो मेरे हिसाब से आपको अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन का अगर आपने बस ग्राफ अगर सिस्टमेटिक प्रैक्टिस कर लिया, बस ये देखो इक्वेशन देखा उसका ग्राफ बस प्रैक्टिस कर लिया ना, तो ये प्रोसीजर बस पता है तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा, और आगे पीछे तो पता भी चल जाता है कि कौन ग्राफ कैसा ड्रॉ कर रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे ये क्या है थीटा है, और यहाँ पे क्या है आर है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो इक्वेशन है r equal to a cos two theta, यही इक्वेशन है ना दोस्तों, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ये वैल्यूज फाइंड आउट करना है। देखो r equal to a cos two theta, अब देखो यहाँ पे दोस्तों, अब मैं मेरे कैल्सी का हेल्प लूंगा और कैल्सी से फटाफट फटाफट मैं क्या करूंगा, वैल्यूज निकालूंगा। और वैल्यूज मैं क्या करूंगा, जल्दी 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 क्या करूंगा, फाइंड आउट करूंगा। अब मेरे पास तो कैल्सी नहीं है, मोबाइल फ़ोन है, तो मैं मोबाइल से मैं यहाँ से, अब मेरे पास ना तो इसमें साइंटिफिक कैल्सी है, तो मैं क्या करूँगा, गूगल से मैं फटाफट फटाफट सर्च करके वैल्यूज़ लिख लूँगा। पर आपको क्या करना है, ऐसे नहीं करना है, आपको अपने कैल्सी से चेक करना है कि आप ढूंढ पा रहे हो कि नहीं ढूंढ पा रहे हो। और अगर आपको कैल्सी से वैल्यू फाइंड आउट नहीं करने आ रहा है तो उसका हमने इसी चैनल पे एक वीडियो डाला है कि कैल्सी से, कैल्सी का यूज आप कैसे करोगे। और मुझे ऐसा लगता है कि आप वैल्यू तो आप आराम से फाइंड आउट कर सकते हो। देखो अब जो जो वैल्यूज हमें पता है, अगर सपोज यहाँ पे मैं जीरो पुट कर रहा हूँ, कॉस जीरो कितना होता है दोस्तों, वन होता है। वन इंटू ए कितना होगा दोस्तों, ए आएगा। थर्टी निकालोगे, थर्टी टू इंटू थर्टी कितना होगा, सिक्सटी होगा। और कॉस सिक्सटी दोस्तों वन बाई टू होता है, और वन बाई टू में अगर ये इसका वैल्यू वन बाई टू है और इंटू ए करोगे तो क्या आएगा दोस्तों, ए बाई टू। फोर्टी फाइव का टू सा कितना होगा दोस्तों, नाइन्टी होगा। कॉस नाइन्टी, कॉस नाइन्टी कितना होगा दोस्तों, जीरो होगा, तो जीरो इंटू ए जीरो होगा। कॉस सिक्सटी है, सिक्सटी का डबल अगर आप करोगे तो दोस्तों कितना होगा, वन ट्वेंटी। अब इसके लिए आपको अपना टेबल सॉरी आपको अपना कैल्सी यूज करना होगा। कैल्सी में आप फटाफट आप वैल्यूज निकाल सकते हो और सभी वैल्यूज आप रेडियन फॉर्म में निकाल लेना। अब देखो मैं यहाँ पे डायरेक्ट कॉस वन ट्वेंटी का वैल्यू अगर मैं पता करता हूँ तो माइनस वन बाई टू है। अब minus one by two into A करेंगे तो क्या आएगा, ए बाई टू, मतलब माइनस ए बाई टू। वैसे यहाँ पे नाइन्टी है, नाइन्टी को टू से मल्टीप्लाई करोगे वन एटी, और हमें पता है कॉस वन एटी कितना होता है, माइनस वन, तो माइनस वन इंटू ए क्या आएगा दोस्तों, माइनस ए। जो वैल्यूज अगर आपको पता है तो डायरेक्ट लिख दो। अब one twenty, one twenty into two करोगे तो टू फोर्टी, तो आपको कॉस टू फोर्टी आपके कैल्सी में तुरंत मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे टू फोर्टी अगर आप निकालने जाते हो तो इसका आंसर कितना है दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा आंसर है minus one by two, minus one by two मतलब ए से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, माइनस ए बाई टू। अब वन थर्टी फाइव है दोस्तों, वन थर्टी फाइव का टू सा करोगे टू सेवेंटी, तो आप यहाँ पे कॉस टू सेवेंटी निकालो। कॉस टू सेवेंटी अगर ये अगर आप निकाल रहे हो दोस्तों वैल्यू, तो टू सेवेंटी का जो वैल्यू है दोस्तों वो जीरो आ रहा है, तो यहाँ पे आंसर कितना आएगा दोस्तों, जीरो। एंड दोस्तों इसके बाद वन फिफ्टी मतलब थ्री हंड्रेड, मतलब इसका डबल करोगे तो थ्री हंड्रेड, तो अगर आप ये थ्री हंड्रेड का ही वैल्यू निकाल रहे हो, थ्री हंड्रेड वैल्यूज निकाल रहे हो दोस्तों, तो कितना आएगा, थ्री हंड्रेड का वैल्यू हाफ आ रहा है, हाफ आ रहा है मतलब दोस्तों यहाँ पे भी वैल्यू कितना आएगा, ए बाई टू। और दोस्तों इसके बाद आप थ्री सिक्सटी का वैल्यू निकालोगे तो कॉस ऑफ थ्री सिक्सटी का अगर आप वैल्यू निकालोगे दोस्तों, थ्री सिक्सटी का जो वैल्यू है वो हमारा कितना आएगा दोस्तों, वन। वन मतलब यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, ए। तो इस तरह से हमने सभी के वैल्यूज निकाल लिए। अब वैल्यूज निकालने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, प्लॉटिंग करना है। प्लॉटिंग सिस्टमेटिक करना, आप आराम से आंसर्स को क्या कर सकते हो, कर सकते हो, मतलब आपका ग्राफ बहुत सिस्टमेटिक क्या हो जाएगा, कर्व ड्रॉ हो जाएगा। अब दोस्तों अब हमें क्या करना है, ग्राफ ड्रॉ करना है। ग्राफ मतलब कर्व ड्रॉ करना है, मैं बार बार ग्राफ बोल रहा हूँ। अब देखो ग्राफ या कर्व जो भी आप ड्रॉ करने जा रहे हो, तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यहाँ पे मैं कोशिश करूंगा कि ड्रॉ कर दूं।
जिससे मेरे लिए अच्छा क्या होगा कि मैं यहाँ से पॉइंट्स देखते जाऊंगा और फटाफट, या तो चलो थोड़ा अच्छे से ड्रॉ करें तो ये वाले पार्ट को मैं ऊपर ले ले रहा हूँ और मस्त मैं यहाँ पे ड्रॉ करता हूँ। देखो यहाँ पे और यहाँ पे। अब दोस्तों मेरे साथ ये क्वेश्चन आप भी करते जाओ, जिससे आपका भी बहुत अच्छा प्रैक्टिस हो जाएगा। अब थोड़ा सा मेरा अगर लाइन टेढ़ा है तो उसके लिए समझ जाना। अब देखो मैं यहाँ से ये 45 वाली लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर 45 है, ये एक ड्रॉ किया। अब ये मैंने 45 वाला ड्रॉ किया, इसको मैं डॉटेड ले ले रहा हूँ। चलो बीच में से एक 45 का ले रहा हूँ, तो बीच में से 45 का पूरा आएगा। हाँ, तो ये मुझे पता चल गया कि ये मेरा क्या है, थीटा इक्वल टू दोस्तों क्या है, पाई बाय फोर है। अब ये वाला एक हो गया, पाई बाय फोर मतलब 45 का हो गया। अब 45 के पहले दोस्तों क्या 30 वाला, ये जीरो वाला भी हो गया है। अब उसके पहले 30 वाला है, तो 30 वाला आपको पता है कि यहाँ पे कहीं आएगा, तो 30 वाला भी ड्रॉ करता हूँ। यहाँ पे आपने 30 का ड्रॉ कर दिया। आप इसे रैंडमली अपने से भी ड्रॉ कर सकते हो, या अगर आपके टीचर्स, जैसे आपके कॉलेज में किस तरह से बोला एक बार टीचर से आप पूछ लेना, पर आप ऐसे रफली भी ड्रॉ कर सकते हो। अब इसके बाद बस मेजरमेंट जो है, मेजरमेंट एकदम परफेक्ट मत लेके ड्रॉ करना, वैसे ड्रॉ करो पर प्रॉपर दिखना चाहिए। अब देखो 30 है, 0 है, 30 है, 30 के बाद 45 आया। अब 45 के बाद दोस्तों क्या आएगा, 90 के पहले क्या आएगा दोस्तों, 60। 60 मतलब यहाँ पे कहीं आएगा। अब 60 यहाँ पे कहीं आएगा, तो देखो मैंने इसको भी ड्रॉ कर दिया। अब यहाँ पे देखो दोस्तों ये भी 60 डिग्री हो गया। अब ये 60 होने के बाद अब आपको 90 वाला ही पता है, तो यहाँ पे क्या है, थीटा इक्वल टू क्या है दोस्तों, 90 डिग्री। अब ये 90 होने के बाद अब यहाँ पे 120 है, 120 के बीच में सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ पता है, वन फोर्टी फाइव वाला ले, 135 का ले ले रहा हूँ बीच वाला। तो देखो ये, सॉरी, ये 135 मतलब ये बीच वाला हो गया, ये हो गया। अब यहाँ पे क्या हो गया, थीटा इक्वल टू कितना आ गया दोस्तों, 135। अब उसके पहले कितना है दोस्तों, 120। 120 मतलब 90 में 30 प्लस करेंगे तो अराउंड यहाँ से कहीं आएगा। और देन इसके बाद दोस्तों तो ये मैं तुरंत लिख दे रहा हूँ कि ये कितना है, 120। थोड़ा सा ये क्वेश्चन सॉल्व करने में टाइम जाता है, पर मैं कैसे अगर चाहता हूँ तो ये पहले मैं ड्रॉ करके रखता फिर आपको बताता, पर मेरे हिसाब से सामने ड्रॉ कर रहा हूँ तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आ रही है। अब आपको क्या करना है दोस्तों, अब देखो लास्ट का 150 वाला एक बाकी है, तो 150 आपको पता है कि नीचे से 180 से 30 कम है, मतलब ये वाला जहाँ पे लाइन दिख रहा है ना वैसे ही आपको सिस्टमेटिक यहाँ पे लेकर आना है। देखो इस तरह से।
थर्टी। तो ये भी हो गया दोस्तों। तो ये हमारा क्या हो गया, थीटा इक्वल टू 150। अब यहाँ पे आपको पता ही है थीटा इक्वल टू कितना है दोस्तों, 180। अब इस तरह से हमने सब कुछ यहाँ पे ड्रॉ कर दिया है। अब ड्रॉ करने के बाद आपको क्या करना है दोस्तों, प्लॉटिंग बहुत सिस्टमेटिक करना है जिससे आप आराम से अपने ग्राफ को ड्रॉ कर सकते हो। देन यहाँ पे अगर देखोगे ए, अब देखो मैं यहाँ पे जीरो डिग्री पे ए समझो मैंने इसको कंसिडर कर लिया, यहाँ पे कहीं पे इतने वैल्यूज को मैं ए ले रहा हूँ। सपोज मैंने यहाँ पे ए ले लिया तो यहाँ पे क्या आएगा ए कॉमा जीरो। देन अगर मैं देखो यहाँ पे ए बाई टू है, मतलब इसका कितना होगा दोस्तों, हाफ होगा ए बाई टू। तो ये वाले लाइन पे देखो थर्टी पे क्या लेना है मुझे, ए बाई टू, तो यहाँ तक ए होगा तो यहाँ तक क्या होगा ए बाई टू, तो यहाँ पे ये पॉइंट मिल गया। देन इसके बाद फोर्टी फाइव पे क्या है दोस्तों, जीरो है, तो ये फोर्टी फाइव वाले पे मुझे क्या मिल गया, जीरो मिल गया। एंड देन इसके बाद सिक्सटी वाले पे मुझे क्या मिल गया दोस्तों, A by two. A by two मतलब सिक्सटी वाला कौन सा है दोस्तों, ये है। अब सिक्सटी वाला ये है, दिखाई दे रहा है ये, हाँ। तो पहले आपको अगर तुम, तुम्हें यहाँ पे तुरंत तीन पॉइंट्स मिल गए ना तो एक ग्राफ आप ड्रॉ कर सकते हो। देखो एक ग्राफ ड्रॉ करते रहे, मुझे पता है कि ये पाई बाय फोर क्या है, टेंजेंट है, थोड़ी देर पहले ही मैंने पढ़ा था। ये देखो पाई बाय फोर पे क्या है दोस्तों, टेंजेंट है। तो एक ग्राफ आप तुरंत यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो। देखो मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रहा हूँ, ये देखो, और ये देखो ये पाई बाय फोर पे मैंने टेंजेंट बनाया, थोड़ा मैंने सिस्टमेटिक नहीं लिया है। हाँ, अब मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया। अब आपको पता है कि जो हमने स्टार्टिंग में लिखा है कि हमारा सिमेट्री कहाँ से है दोस्तों, सिमेट्री हमारा कहाँ पे है, इनिशियल लाइन से। तो इनिशियल लाइन से हमारा सिमेट्री है, तो आपको पता है कि अगर इनिशियल लाइन ये है तो अगर मेरा ग्राफ ऐसा तो सेम टू सेम नीचे आएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सेम टू सेम ये जो बना हुआ है इसी की तरह यहाँ पे सेम, सेम टू सेम यहाँ पे क्या कर रहा हूँ दोस्तों, बना दे रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक बना दिया, ये थोड़ा कर्व की तरह लेना लास्ट वाला पार्ट। अब दोस्तों ये हो गया। अब इसके बाद हमें क्या करना है, अब देखो बाकी के प्लॉटिंग कर रहा हूँ मैं। सिक्सटी पे अगर आप देखोगे माइनस ए बाई टू है, सिक्सटी है, देखो ये वाली लाइन जो सिक्सटी है इस पे माइनस ए बाई टू है। मैंने तुम्हें बोला था माइनस रहेगा तो इस लाइन के नीचे लेना है, तो आप ऊपर ए बाई टू मत लेना, उसी के जस्ट नीचे। अब समझो ए आपका इतना है तो यहाँ पे भी ए इतना होगा, तो समझो यहाँ पे कहीं आएगा। देखो ये वाला सिक्सटी वाला लाइन है ना, आपने नीचे लिया। अब दोस्तों इसके बाद नाइन्टी पे आपको ए लेना है, नाइन्टी वाले लाइन पे आपको क्या करना है दोस्तों, ए लेना है। तो, अ, सिक्सटी पे आपने कितना लिया दोस्तों, ए बाई टू, ये आपका ए है, तो ये ए बाई टू बहुत ज़्यादा ले लिया आपने। देखो ये ए है तो ये ए हुआ तो ए बाई टू दोस्तों यहाँ पे कहीं आएगा, इतना ही आएगा, इससे ये देखो ये इतना है। और नाइन्टी पे आपका क्या है, ए है। अब यहाँ नाइन्टी अगर प्लस ए होता तो ऊपर लेता, पर अब नीचे ले रहा हूँ, तो नीचे दोस्तों ये अगर इतना है तो इसी के इतना लेना है, तो यहाँ पे कहीं आएगा, थोड़ा बहुत आप देख लेना। देन वन ट्वेंटी पे दोस्तों ये देखो ये वन ट्वेंटी दिख रहा है, इस पे माइनस ए बाई टू लेना है। माइनस ए बाई टू मतलब आपको क्या करना है, ए का हाफ, मतलब ये वाला आपको, ये वाला भी इस वाले लाइन पे भी आपको नीचे लेना है, तो यहाँ पे। अब जब आप डायग्राम ड्रॉ करोगे दोस्तों, जब आप डायग्राम ड्रॉ करोगे तो हाँ ये वाला जो आपका ग्राफ है ना, थोड़ा सा मैंने नीचे ज़्यादा ले लिया है। हाँ ये वाला देखो, ये 45 वाली लाइन है ना, तो यहाँ पे 45 वाली लाइन ये है, तो यहाँ से ये इस तरह से प्रॉपर जाना चाहिए था। हाँ, तो अब देखो ये वाला जब मैं ग्राफ ड्रॉ करूँगा तो ये वाला ग्राफ ड्रॉ करते टाइम दिखाई दे रहा है आपको, देखो यहाँ पे ये तीनों पॉइंट पे टच होगा, ये देखो तीनों पॉइंट पे टच है, और ये देखो यहाँ इसे मैंने बना दिया। अब ये बनने के बाद दोस्तों, अब नेक्स्ट कहाँ तक मैं पहुंच गया, 120 तक। अब 135, 135 पे अगर मैं चेक करूँ तो जीरो है, 135 पे दोस्तों जीरो है। यहाँ पे देखो यहाँ पे जीरो है, प्लीज ये अच्छे से देखना। 150 पे अगर मैं देखूंगा ए बाई टू है, 150, 150, ये देखो ये 150 है, और ए बाई टू प्लस में है दोस्तों, तो ये 150 है, तो प्लस में ए बाई टू, अगर ये ए इतना है तो यहाँ पे भी ए आएगा, तो यहाँ पे इतना कहीं आएगा। अब दोस्तों ये होने के बाद 150 वाला भी हो गया A by two, A by two है तो आधा रहेगा, ये ए इतना है तो ए बाई टू इतना आएगा, चेक कर ले रहा हूँ। हाँ, और दोस्तों इसके बाद 180 पे अगर आप देखोगे, देखो 180 पे आपको कितना दिखाई दे रहा है, ए दिखाई दे रहा है, 180 पे ए है तो मतलब यहाँ पे कहीं होगा, ये पूरा का पूरा ए है तो इतना ए है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे आपको एक पॉइंट मिल गया, जैसे आप यहाँ पे ड्रॉ किए थे वैसा सेम आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो देखो यहाँ पे आप जैसे यहाँ पे आपने ड्रॉ किया तो सेम ऐसे ही यहाँ पे ड्रॉ होगा। देखो ये ऐसे थोड़ा सा मेरा लाइन पे से गया नहीं, समझ जाओ। और सेम आपको पता है कि ये सेम टू सेम आपको क्या करना है, सिमेट्री ले लेना है। आपने सेम टू सेम सिमेट्री ले लिया क्योंकि इनिशियल लाइन से क्या है दोस्तों, सिमेट्री है। आपने तीनों चीजों को क्या कर दिया, ड्रॉ कर दिया। अब आपको पता है कि आपका जो डायग्राम है, अब सब एंगल्स खत्म हो गए, पर आपको पता है कि आपका जो डायग्राम है दोस्तों वो इनिशियल लाइन जो था उससे हमारा डायग्राम क्या था, सिमेट्री था। और अगर इनिशियल लाइन के अगर नीचे ऐसा कोई फिगर आ रहा है तो सेम टू सेम ऊपर भी ऐसा फिगर आएगा। तो आप same to same, same to same दोस्तों इस तरह से आप ऊपर भी एक फिगर नीचे की तरह क्या कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो। मैंने इतना परफेक्ट नहीं ड्रॉ किया है, पर आप समझ जाओ उस तरह से ड्रॉ करो। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे, क्रम जी आप इधर आ जाओ प्लीज, मस्ती मत करो, इतना भारी डायग्राम हम लोग ड्रॉ कर रहे हैं। अब ये होने के बाद बस आपको क्या करना है दोस्तों कि जो भी हमारा, जो भी हमारा दोस्तों रेडियस वेक्टर है, उससे रेडियस वेक्टर से जो भी हमारा रेडियस वेक्टर गया दोस्तों, वहां पे आपको टेंजेंट कहाँ पे ड्रॉ हो रहा है वो आपको चेक करना है। तो वो चेक करने के लिए हम नेक्स्ट स्टेप फॉलो करेंगे। स्टेप नंबर ये वाला, ये वाला टेन फाइव इक्वल टू, हाँ क्या हम फॉलो करेंगे, इसके बाजू में ही मैं लिख रहा हूँ क्योंकि डायग्राम में मुझे दिखाना है। Tan phi which is equal to R D R by sorry D theta by D R, क्या लेंगे हम, D theta by D R. Check कर लो आप पीछे, D theta by d r आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पे अगर आप लोगे दोस्तों तो आप इसे किस तरह से सॉल्व करोगे, अब यहाँ पे देखोगे तो जो हमारा r इक्वल टू है दोस्तों क्या है, r का वैल्यू क्या है a, r का वैल्यू क्या है दोस्तों a, a cos two theta, r का वैल्यू क्या है दोस्तों a cos टू थीटा। अब मैं अगर इसे डिफ्रेंशिएट करूं, a cos टू थीटा को अगर मैं डिफ्रेंशिएट करूं तो क्या होगा दोस्तों, d r by d theta with respect to theta कर रहा हूँ, a cos टू थीटा का क्या आएगा दोस्तों माइनस टू साइन थीटा, और यहाँ पे थीटा आना चाहिए था तो बैड फंक्शन हो गया तो इसलिए टू थीटा का फिर से डेरिवेटिव आएगा। देन इसके बाद यहाँ पे अगर आप देखोगे तो d r d theta which is equal to d r d theta which is equal to यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, और साथ में हमारा एक चैनल है जो अभी मैं कैमरा तो उधर दिखा नहीं सकता हूँ, पर वन फिफ्टी मतलब वन लाख फिफ्टी थाउजेंड हो गया PRADEEP GIRI UPDATE, आपको पता होगा, जस्ट अभी मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ उसी मेरे सामने ही हो रहा है। और यहाँ पे दोस्तों ये देखो ये टू आगे आ गया तो ये minus two a sine two theta इस तरह से ये हो गया। अब आपको क्या करना है, इस वाले फॉर्मूले में रख के जस्ट उसका वैल्यू निकालना है। देखो ये सब क्वेश्चन के मार्क्स भी वैसे ही रहेंगे जिस तरह से ये क्वेश्चन ड्रॉ है। अब यहाँ पे tan phi which is equal to the value of r कितना है दोस्तों, द वैल्यू ऑफ आर अगर आप पुट करने जाओगे तो क्या है a cos two theta, the value of d theta by d r, हमारे पास d r by d theta है, तो अगर मैं इसे ऐसे लिखूं आर और ये इसे नीचे लिखूंगा तो ये क्या आएगा d r by d theta, ऐसा आ जाएगा, नीचे लिखेंगे तो उल्टा हो जाएगा। तो जस्ट मैं ये वाला जो वैल्यू है इसको मैं नीचे लिख रहा हूँ, देखो ये वाला जो वैल्यू है मैं इसे नीचे लिख रहा हूँ, ये देखो ये minus two a sine two theta. अब यहाँ पे अगर हम इसे सॉल्व करने की कोशिश करें दोस्तों तो देखो यहाँ पे ये ए ए कैंसिल हो जाएगा दोस्तों, और यहाँ पे ऊपर वन है और नीचे क्या है दोस्तों माइनस टू। और मैं दोस्तों यहाँ पे जो थीटा है मुझे चेक करना होगा कि इसमें मैक्सिमम वैल्यू ए का कितना है और कहाँ पे है। तो मैक्सिमम वैल्यू अगर मैं चेक करूँ तो ए का एक जीरो पे है, एक पाई बाय टू पे है, एक यहाँ पे आपको वन एटी पे दिख रहा होगा, एक टू सेवेंटी पे दिख रहा होगा। देखो ना यहाँ पे ए जहाँ पे मैक्सिमम इसमें जो हमें रेडियस वेक्टर का वैल्यू दिख रहा है ए दिख रहा है, तो वो कहाँ पे है, यहाँ पे जीरो है, तो मैं यहाँ पे जीरो पुट करूंगा। कॉस जीरो कितना होता है, कॉस जीरो वन होता है दोस्तों, कॉस जीरो कितना होगा वन। और अगर मैं साइन जीरो पुट करूंगा, साइन जीरो दोस्तों जीरो होता है। तो फाइनली अगर मैं यहाँ पे इसको सॉल्व करूँ, कभी भी अगर नीचे जीरो आता है तो फाइनली यहाँ पे क्या होगा इन्फिनिटी, और यहाँ पे क्या है दोस्तों टेन फाइव, तो फाइनली फाइव इक्वल टू क्या होगा दोस्तों टेन इनवर्स इन्फिनिटी।
और टेन इनवर्स इन्फिनिटी अगर आप चेक करो, टेन के टेबल में जाके चेक करोगे तो आपको दिखेगा टेन के टेबल में इन्फिनिटी किसका वैल्यू है दोस्तों, पाई बाय टू का है। तो फाइनली यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, पाई बाय टू। और हमें पता चल गया कि फाइव जो है वो पाई बाय टू पे, मतलब फाइव जो है पाई बाय टू पे क्या होगा दोस्तों, ड्रॉ होगा। तो यहाँ पे हम 90 पे क्या करेंगे, उससे हम क्या करेंगे, एंगल बनाएंगे। मतलब यहाँ पे हमारा एंगल कितना है, 90 है, तो मतलब यहाँ पे एक सीधा आएगा, 90 का एंगल बन गया इसके साथ। फिर इस वाले रेडियस वेक्टर के साथ भी 90 का एंगल बन गया, सब जगह पे बना दो, इस वाले के साथ भी 90 का हो गया और इसके साथ भी दोस्तों 90 का एंगल बन गया। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, याद होगा इस डायग्राम में मैंने बताया था फाई मतलब क्या होता है। देखो इस डायग्राम में बताया था मैंने फाई मतलब, देखो ये जो मेरा रेडियस वेक्टर है यहाँ पे टेंजेंट की तरह ड्रॉ होगा, तो यहाँ पे एंगल कितने का आया दोस्तों, 90 का आया। तो इस तरह से हमारा ये क्या हो गया दोस्तों, ड्रॉ हो गया। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। आज के लेक्चर में मैं ये एक ही डायग्राम ले रहा हूँ, आने वाले लेक्चर्स में इसके ऊपर मैं थोड़ा और लेक्चर्स लूंगा और जरूर मैं आपके लिए बाकी के डायग्राम्स के ऊपर भी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। इस एक डायग्राम का आप प्रैक्टिस कर लो, बाकी का भी मैं आपसे करवा के ले लूंगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।